नमस्कार मैं हूँ आपके साथ शिकाथाकुर हमारी खास प्रोग्राम क्या कहते हैं नरींद्र मोदी में आज आपको सुनवाएंगे पियमोदी का वो एतिहासिक भाषन जो नों ने 8 मार्च 2019 को काशी विश्वनात मंदर में दिया अपने भाषन में प्रधानमंत्री ने कहा कि ये काशी विश्वनात धाम करोडो करोडो देशवासियों की आस्था का एक प्रतीक है और लोग काशी आते हैं उसका मूल कारण कुछ और नहीं काशी विश्वनात महादेव के प्रती उनकी आपार सथा है इस मेरा सवभागे है कि आज काशी विश्वनात धाम जिस सपनों को लब्वे अर्षे से मन में संज्वया हुआ था जब मैं राजनीती में नहीं था तब जब यहाँ आता था कई बार आया लेकिन लग रहा था कि यहाँ कुछ करना चाहिए होना चाहिए लेकिन पता नहीं शायद भोले बाबा ने ताय किया होगा कि बेटे बाते बहुत कहते हो आव इधर करके दिखाओ और शायद भोले बाबा का आदेश कहो आशिरवात कहो कि आज वो सपना साकार होने का शुभारम हो रहा है ये काशी विश्वना धाम एक प्रकार से ये भोले बाबा की मुक्ती का पर्व है कि ऐसे जकड़ा हुआ था हमारा बाबा चारों तरब दिवारों में फसा हुआ था साहए पताने कितनी सदियों तक सांस लेने भी दिक्कत रही होगी अब पहली बार अगल बगल के कई इमारतों को एकवायर किया गया भोले बाबा को तो मुक्ती मिलेगी लेकिन भोले बाबा के भक्तों को विशाल ताकी अनुभूती होगी मैं सबसे पहले सरकारी मुलाजिम तो मैंने बहुत देखे हैं क्योंकि कई वर्षवा तक मुक्मेंत्री रहा हूँ और जब सरकार कोई काम दे तो सरकार के मुलाजिम उसको पूरा करने के लिए प्रयास भी करते हैं लेकिन मुझे आज गर्व के साथ कहना है कि योगी जी ने यहां जिन अपसरों की टीम लगाई है वो टूजी टीम एक प्रकार से भक्ती भाव से इस काम में लगी है दिन रात इसको पूरा करने के लिए क्योंकि इतनी सारी प्रपर्टी रक्वार करना सबको समझाना सबको साथ लेना लोगों को भी समझाना वीरोधी और चूट फलाने वाले लोगों को भी काटना उनकी बातों को काटना बड़ा कथीन काम था और किसी भी हालत में इस प्रोजेक को राजनीती का जरासा भी रंग न लग जाएं इसकी पूरी चिंता करना ये सारा काम अपसरों की टोली ने किया है बज़ सबसे पहले आज एक उत्तम काम शुरू हो रहा है उनको अनेक अनेक अभिनंदन देता उनका धन्यवाद का मैं इस परिश्टर में जो इमारते थी जिसके मालिक थे अलग अलग लोग कुछ लोग किराय पर रहते थे उनसे आगरे किया कि बाबा का काम है अगर आप जगा छोड़ने के लोग त्यार हो जाए करीब करीब 300 प्रॉपर्टिज इतने कम समय में और दो-चार लोगों की तरफ से रुकावट आने के बावजूद भी जिस प्रकार से साथ और सहीयोग दिया सरकार की हर बात में भरोसा किया और अपनी इस बहमुले जगा को छोड़ करके बाबा के चर्णों में समर्पित कर दी शायद मैं समझता हूँ यह सबसे बड़ा दान यह परिशर में पहले रहने वाले लोगों ने किया है और इसलिए मैं उनका भी यहां के सांसत के रूप में रदय से बहुत-बहुत आभार व्यक्त करता हूँ अभिनंदन करता हूँ को उन्होंने इस काम को अपना काम मान करके हमारा सहयोग किया और यह सपना पूरा हो रहा है कितने सद्यों से यह स्थान दुश्मनों के निशाने पर रहा कितनी बार द्वस्त हुआ कितनी बार अस्तित्व के मिना जिया लेकिन यहां की आस्ता ने उसको पुनर जन्म दिया पुनर जिविद दिया पुनर चेतना दी और यह करम सद्यों से चलता रहा जब मात्मा गांदी यहां आये थे तो उनके मन में भी एक पीड़ा थी कि भोले बाबा का स्थान ऐसा क्यों उन्होंने भी बियेचु में अपनी बात बताते समय इस पीड़ा को व्यक्त करने से रोक नहीं पाई थे उसको भी कुछ समय के बाद साइट सो साल हो जाएंगे उनकी बात को अहल्या देवी ने सद्यों के बाद इसका प्रणुद्धार का बिरा उठाया था करीब करीब सबादो सो ढाई सो साल पहले और तब जाकर के उस्थान को एक रूप मिला परिस्थिती मिली अहल्या बाई का बहुत बड़ा रोल रहा इसको अगर आप सोमनाथ जाएंगे तो सोमनाथ में भी अहल्या बाई ने बहुत बड़ी भूमिक आने पाई थी शिव भक्ति में लीन अहल्या बाई राज की धुरा समालते समालते इस काम को भी करते थी लेकिन उसको भी करिब करिब सबा दो सो ढाई सो साल बिद गए बिच के कालखंड में भोले बाबा की चिंता किसी ने की नहीं की समने अपने अपने की मैं हरान हूँ जब इतने सारी इमारतों को तोड़ना शुरू किया तो पता नहीं था कि 40 से जादा इतने मुल्यवान मंदिरों को लोगों ने अपने घरों में एंक्रोच्मेंट करके दबा दबा करके किसी ने उसमें कीचन मना दिया था पता नहीं क्या क्या कर दिया था ये तो अच्छा हुआ कि भोले बाबा ने हमारे भीतर एक चेतना जगाई और ये सपना सज गया और उसके कारण सिर्फ भोले बाबा ने चालिस के करीब जादा ऐसे एक्तिहासिक पुरा तत्विय मंदिर अंदर से मिले इस पूरे धाम में जब अब देश और दुनिया के यात्री आएंगे तो उनको अजूबा लगेगा कि कैसा काम हमारे कुछ लोगों ने कर दिया और शासन व्यवस्ता भी सत्तर साल तक चूप रही लोग सब चीजे दबाते गए दबाते गए दबाते गए लेकिन आज उन चालिस मंदिरों की मुक्ति का भी अवसर आ गया और मुझे बताया गया कि शायद बहुत दसकों के बाद ऐसी सिवरात्र यहां मनी होगी जो इस बार मनी है इतना खुला परिशर था शीव भक्तों का जमावड़ा था हजारों की तादाद में लोग अपने मुबाइल फोन से सेल्पी ले रहे थे आप सोशल मीडिया में दे लाखों की तादाद में आज दिख रही है एक सपना था और आप देख रहे हैं यहां जो मोडेल रखा है और यह फिल्म में जो आप देख रहे हैं अब मां गंगा के साथ भोले बाबा का सीधा समंद जोड़ दिया है गंगा से हम सीधे सनान करके भोले बाबा के चर्णों में आ करके सर जुका सकते हैं यह काशि विश्वनात महदेव यह भोले बाबा का स्थान करोडो करोडो देश वाच्छों की आस्ता का स्थान है लोग काशी आते हैं उसका मूल करण काशी विश्वनात महादेव के पती अपार स्था है उस आस्ता को बल मिलेगा हमारे मंदिरों की रक्षा कैसे हो विवस्ता कैसे हो उसका एक मोडेल त्यार होगा पुरा तत्वियक चीजों को बर्चाय रखते हुए उसकी आत्मा को वैसे ही बरकरार रखते हुए आधुनिकता कैसे लाई जा सकती है जवस्ताएं आधुनिक कैसे बनाई जा सकती है इसका एक भहुत ही अच्छा मिलन इस परिशर के निर्मान कारिय में दिखाई देगा ये काशी विश्वनाद्धाम काशी विश्वनाद्मंदीर के आस पास का पूरा परिशर के populations में जाना जाएगा और गंगा मा तक हमें ये परिशर ले जाएगा ये धाम हमें मा गंगा से जोड़ेगा इसे पुड़े विश्व में कासी के एक नई पहचान बनने वाली है सबाद दोसो डाइसो साल के बाद शायद इस परमात्मा ने मेरे ही नसीब में लिखा था इस कार्ग के लिए और इसलिए सायद जब हम 2014 में चुनाव के लिए आया था तो ऐसे मेरे भीतर से कावाद निकली थी मैं आया नहीं हूँ मुझे बुलाया है और आज मुझे लगता है कि जो बुलावा था वो ऐसे ही कामों के लिए था और इन कामों को पूरा करने का संगल्प फिर एक बाहर बहुत प्रबल हुआ है बहुत मजबूत हुआ है कि जितना ज़्यादा और यह सिरफ काशी वाद्षियों के जीवन से जुड़ा नहीं है देश वाद्षियों से जुड़ा हुआ है मैं तो बनारस हिंज उनिवर्सिटी से भी आगरह करूँगा किस पूरे काशी विश्वना धाम के निर्मान का जो कंसेप्ट है किस प्रकार से इसको आगे बढ़ाए गया प्रॉपर्टी कैसे एक्वाइर की गई लोगों ने कैसे सहयोग दिया एक केस टड़ी के रुप में युनिवर्सिटी ने काम करना चाहिए और एक तरफ ये धाम का निर्मान होता चले और काशी विश्वनिदू इनिवर्सिटी हमारी इस रिशर्च काम को भी साथ साथ करे ताकि जब इस काम पूरा होगा तो ऐसा वाल्यूम हम दुनिया के सामने दे पाएंगे कि एक परिश्वर को कैसे बनाये गए धाम का निर्मान कैसे किया गया कैसे कैसे लोगों का इसका इन्वर्मेंट रहा और एक भहुत अच्छा डोक्यूमेंटेशन इससे बन सकता है सास्त्रोक तरुप से जिन जिन बातों का ध्यान रखना चाहिए इसमें रत्ती भर भी कॉम्प्रोबाइट नहीं किया है सास्त्रोक तरुप जो बंदन है उसका पूरा पालन करते हुए इसको किया गया है ताकि आस्था को कही पर भी खरोच ना आए आज ये काशी विश्वना धाम अपने आप में समगर कासी की नव चेतना का केंद्र बनने वाला है सामाजिक चेतना का केंद्र बनने वाला है ये आस्ता सामाजिक चेतना का केंद्र बन जाती है तब सामाजिक करांती का अवसर पैदा करती है ऐसा पवित्र कारिया आज इस धर्ती पर हो रहा है मैं फिर एक बार योगी जी की सरकार को क्योंकि अगर शुरू के मैंने तीन साल मुझे राज्य सरकार का सहयोग मिला होता तो शायद ये काम आज हम उद्गेडन करते होते लेकिन पहले तिन साल मेरे एक प्रकाश से सहयोग का मतावन रहा था उसके काम में कर नहीं पाता था लेकिन जब से आपने योगी जी को उत्तपदेश का काम दिया है तब से काशी के कामों में भी सुविधा बनी है और उन सुविधाओं को पूर्ण करने का मुझे आउसर मिला है, मुझे भी स्वास है कि काशी बाश्चों के आशा पेक्षाओं को हम पूर्ण करेंगे और ये जो चालिस प्रसाद ले जाने दीजिए सही जगा पे जा रहा है और उनको मालूम है क्या हाथ हाथ लगा दा तो हम लोग ये जो चालिस मंदिर प्राप्त हुए है उसको भी उसी प्रकार से समा लेंगे